Hello friends, good morning, welcome to my channel. आज हम adenium के updates देखेंगे जो भी मैंने ऑनलाइन से परचेज किया था, उसका देखेंगे उसकी कंडीशन अभी कैसा है। तो फ्रेंड्स चलिए अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं कौन सी प्लांट की हालत कैसी है और किस तरह ये सर्वाइव कर पाएगा या नहीं। तो फ्रेंड्स चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये वही सारे plants हैं जो मैंने Online Purchased किया था और आपके साथ उसका वीडियो शेयर किया था। उस वीडियो का लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और इसका रिपोर्टिंग वगैरह कैसे करते हैं उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया है। अभी आप देखिए इसमें कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है और इसमें सभी में फ्लावरिंग बर्ड्स बर्ड्स हैं और अच्छी तरह से फ्लावरिंग कर रहे हैं। ये इसका सही टाइम होता है फ्लावरिंग करने का, इसका प्रोपागेट करने का। आप इसको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी मेरे garden में जितने भी adenium हैं उस सभी के फ्लावरिंग को देखते हुए इस प्लांट के बारे में थोड़ा थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं ताकि आपको आसानी होगी। अगर आप कुछ भी plants Online Purchased करते हो और उसका रिपोर्टिंग वगैरह के लिए आपको आसानी हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, इसके लिए पहले आप पोट जो लेंगे वो चौड़ा वाला पोट लेंगे, इस तरह का पोट नहीं जैसे मैंने यहाँ पे यूज किया है। ये मैंने उस वक्त यूज किया था क्योंकि उस वक्त मेरे पास चौड़ा वाला पोट नहीं था, लेकिन इसको चौड़ा वाला पोट में आप रिपोर्ट कीजिएगा, ये उस इस प्लांट के लिए बहुत अच्छा रहता है। और इसका वाटरिंग आप सही तरह से कीजिए, इसको ज़्यादा वाटर पसंद नहीं है तो आप हमेशा मिट्टी को चेक करें, अगर वो गीला है तो उसमें आप वाटरिंग मत कीजिए। उसके बाद पूरा सूखा हो मिट्टी तो जाके वाटरिंग कीजिए। इसको तीन चार दिन में एक बार पानी देने से भी चलेगा, इसका कुछ नुकसान नहीं होता। लेकिन अगर ज़्यादा पानी इसमें देंगे तो इसके जो codex होता है वो ख़राब हो जाता है, वो उसमें फंगस वगैरह का अटैक होकर वो बर्बाद हो जाता है और प्लांट बहुत ख़राब हो जाता है। देखिए फ्रेंड्स, कितने सारे वेराइटीज़ हैं और सभी में अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और मैंने जिस तरह का जिस टाइप का ऑर्डर किया था उसी टाइप का आया है और उसमें वही टैग लगा हुआ है। मुझे तो बहुत अच्छा लगा Online Purchased करके, आप भी Online Purchased कर सकते हैं। और लेकिन जब आप इसको पहले जिस दिन आपका पार्सल रिसीव आप करते हैं तो उसको पहले पैकेट खोल के इस प्लांट को पहले एक जिसमें यार ज़्यादा आता हो उस जगह पे रख दीजिए और उसके बाद रिपोर्टिंग कीजिएगा। फंगिसाइड पाउडर में कुछ देर भिगो के उसके बाद रिपोर्टिंग करेंगे तो अच्छा रहेगा। और इसको हमेशा वाटर लेवल वाटरिंग जो करेंगे फ्रेंड्स हमेशा ठीक तरह से कीजिएगा। अभी तो गर्मी आने वाली है, अभी तो चलेगा, लेकिन बारिश में इसको बहुत प्रॉब्लम होती है। देखिए फ्रेंड्स कितनी सुंदर, और ऐसे जैसे सूखे वाले फूल हैं इसको हटाते रहिएगा क्योंकि इसमें अभी सीड स्पॉट बनने शुरू हो गए तो अच्छी फ्लावरिंग नहीं होगी। आप इसको सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, लेकिन कटिंग से ज़्यादा अच्छा रहता है। देखिए सिंगल पेटल वाला और बाकी सारे सब डबल पेटल के हैं। फ्रेंड्स एक ज़रूरी बात, आप हमेशा इसको वेल ड्रेन सॉइल में ही ग्रो करें। वेल ड्रेन मतलब बिल्कुल इसमें पानी खड़ा होकर ना रहे, जैसे ही आप पानी वो नीचे चला आएगा उस तरह का मिट्टी आप इस पर इसके लिए बनाएं। इसमें रेत डालें और बजरी वगैरह डालें और इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। और फ्रेंड्स इसके codex जो होता है इसको आप ऐसे बीच बीच में टच करके इसको आप परख लें ताकि इसमें सॉफ्टनेस आई है यानी अगर सॉफ्टनेस आया है तो ये प्लांट बर्बाद हो जाएगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। ऊपर से ही अच्छा दिखता है लेकिन वो नीचे से गल जाता है और प्लांट ख़राब हो जाता है। इसलिए आप हमेशा इसको बीच बीच में दस या बारह दिन में चेक करते रहे और फंगिसाइड पाउडर का यूज कीजिए, जैसे मैंने अभी किया हुआ है। देखिए ये बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स। अगर इस छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आप एक adenium एक बहुत अच्छा प्लांट होता है और आपको इसको अच्छे से केयर कर सकते हैं और ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। देखिए कितने सुंदर सुंदर इसके वैरायटीज आते हैं। इसको desert रोज़ बोलते हैं। देखिए इसके बहुत वैरायटीज आते हैं, जैसे टी ब्लैक, ये ये टी ब्लैक है और ये ये पर्पल कलर में रेड कलर का थोड़ा थोड़ा है, बहुत सारे वैरायटीज आते हैं। तो फ्रेंड्स इस प्लांट को आप अपने garden में ज़रूर यूज कीजिए और देखिए इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है और बहुत कम केयर करना पड़ता है। सिर्फ इसका वाटर वाटरिंग आप अगर ध्यान रखेंगे तो ये बहुत अच्छा चलेगा, ये बहुत प्यारा होता है। सो फ्रेंड आज के वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए एंजॉय gardening.
सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching. जय जगन्नाथ।